नमस्कार दोस्तों, स्वागत है अपने YouTube channel top trending GK में। दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं रेलवे एनटीपीसी, चाहे आपने ग्रेजुएशन या अंडर ग्रेजुएट से अप्लाई किया है, दोनों में लगभग कितने फॉर्म हैं वो आए हैं, बात करने वाले हैं। एक यहाँ पर RTI Reply रिसीव हुआ है जो आप देखेंगे। इस रिप्लाई के अकॉर्डिंग जब एक पोस्ट पर फाइट देखी गई तो मात्र छियालीस कैंडिडेट, आप कहेंगे ये हो ही नहीं सकता, तो इसको प्रूफ अपन देखने वाले हैं। अभी देखिए ये जो आपका RTI Reply मिला है फिलहाल तो मात्र आरआरबी बिलासपुर का है, लेकिन यहाँ से आपकी आरआरबी का आप कैसे आइडिया लगाएंगे उस पर भी बात करेंगे विस्तार से। इसमें आप देखेंगे तो ये 23 अक्टूबर को कैंडिडेट ने आरटीआई डाला और 25 अक्टूबर को इनको रिप्लाई मिल गया। आपको बता दूं एनटीपीसी ग्रेजुएट के फॉर्म की लास्ट डेट जो बढ़ाई गई थी ना वो 20 अक्टूबर की गई थी और अंडर ग्रेजुएट की की गई थी आपके 27 अक्टूबर, लेकिन यहाँ पर 23 अक्टूबर का इन्होंने जो भी डाटा रिसीव हुआ है वो सेंड कर दिया है। अब अपन डाटा का विश्लेषण करते हैं कैटेगरी वाइज जो यहाँ पर रिसीव हुआ है। उससे पहले आपको अपने आप का विश्लेषण करना पड़ेगा कहाँ पर आप में कमी है, जो एग्जाम से पहले आप उसमें इंप्रूवमेंट करेंगे तो ज़रूर आपका सिलेक्शन सुनिश्चित होने वाला है। इस हेतु आप टेक्स्ट बुक पास प्रो ज्वाइन कर लीजिएगा। अभी जब चेक किया इसमें सारे प्रीवियस ईयर के पेपर सेट आप यहाँ से अटेम्प्ट करेंगे, एक्स्ट्रा फैक्ट से डिटेल में सॉल्यूशन मिलेगा। दो वर्ष का पास प्रो जब आप TTGK कूपन कोड यूज़ करके अप्लाई करेंगे तो आपका बहुत ही किफ़ायती में पड़ जाएगा, यानी लगभग एक वर्ष का साढ़े तीन सौ से भी कम प्राइस का। दो वर्ष का क्या काम आएगा आपको पता है, सी बी टी वन के बाद सी बी टी टू भी होने वाला है। तो आने वाले दो वर्ष में जो भी एग्जाम्स हो रेलवे का, एसएससी का, सारे एग्जाम्स के कहने का मतलब 800 प्लस एग्जाम्स के मॉक टेस्ट आपको टेक्स्ट बुक पास प्रो में मिल जाए। तो जो भी एग्जाम्स आए नेक्स्ट दो वर्ष में आप उनके आराम से मॉक टेस्ट दे पाएंगे और एक्स्ट्रा फैक्ट से डिटेल में उनका सॉल्यूशंस रहेगा। कोई भी प्रॉब्लम होती है बार बार प्रैक्टिस से आप उसमें समाधान पा सकते हो। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कैसे पास प्रो ज्वाइन करके आपको फ़ायदा उठाना है, डेमो वीडियो देख लेना। अब जो अपन को RTI Reply मिला था इसको यहाँ पर मैंने टेबल के फॉर्मेट में आपके सामने रख दिया है। आप देखेंगे बिलासपुर सी एन जीरो फाइव दो हज़ार चौबीस है। कैटेगरी वाइज पोस्ट भी बता देता हूँ। जैसे यहाँ पर जीरो पाँच है, ये आपका ग्रेजुएट लेवल का है। ग्रेजुएट लेवल में बिलासपुर में टोटल पोस्ट है छः सौ उनचास। जो मैंने बात की थी ना, एक पोस्ट पर छियालीस कैंडिडेट की फाइट है, ये किस आधार पर है तो इसका आधार है आपको पता होगा एनटीपीसी में C B T one, C B T two exams होगा, उसके बाद आपका स्किल टेस्ट टाइपिंग होने वाला है और आपकी फाइनल मेरिट तय होती है सी बी टी टू के बाद। तो सी बी टी वन से सी बी टी टू में आपको पता है पंद्रह गुना अभ्यर्थी क्वालिफाई किए जाते हैं। उसके बाद सी बी टी टू के बाद टाइपिंग के लिए आठ गुना। तो अभी जो आप यहाँ पर पोस्ट देख पा रहे हो ना छः सौ उनचास है। सी बी टी वन में आपके लिए ये वैकेंसीज रहने वाली है नौ हज़ार सात सौ पैंतीस है, क्योंकि यहाँ पर पंद्रह टाइम्स कैंडिडेट क्वालिफाई किए जाने हैं। तो नौ हज़ार सात सौ पैंतीस और टोटल फॉर्म कितने आए हैं वो आप यहाँ पर कैटेगरी वाइज देख सकते हो। ग्रेजुएट में टोटल फॉर्म है चार लाख इक्यावन हज़ार दो सौ बीस।
अब कैटेगरी वाइज आप थोड़ा कंपटीशन का अंदाज़ा नहीं लगा सकते हो, क्योंकि जो यूआर वाली वैकेंसीज रहती है ना वो सभी के लिए एलिजिबल रहेंगे, उसमें एससी वाले भी, एसटी वाले भी, ओबीसी वाले भी, ईडब्ल्यूएस वाले भी। और आप एससी में अकेला कंपटीशन निकालना चाहोगे तो ऐसा नहीं केवल एससी वालों के लिए अट्ठासी पोस्ट है, ये यूआर वाली भी है और इस यूआर में केवल एससी वाले ही नहीं आएंगे, अदर कैटेगरी वाले भी आएंगे, तो इसमें थोड़ा मुश्किल है। लेकिन ओवरऑल यहाँ पर आप पता कर सकते हो एक पोस्ट पर कितने कैंडिडेट की फाइट है। जब फाइनल सिलेक्शन तक की बात करें, यानी केवल यदि एक ही एग्जाम हो, पंद्रह गुणा कुछ भी पास न करें, तो एक पोस्ट पर छः सौ पंचानवे कैंडिडेट की फाइट रहने वाली है। इस आरआरबी बिलासपुर के डाटा के अकॉर्डिंग जो RTI Reply मिला है, तेईस तारीख को इन्होंने डाला है, फॉर्म भरने की लास्ट डेट थी बीस अक्टूबर, तो ये एक फॉर्म डेट खत्म होने के बाद का डाटा है, तो ये ऑथेंटिक है, लगभग फाइनल डाटा आप मानिएगा। और आप इसमें कैटेगरी वाइज देख सकते हो कितनी पोस्ट है यूआर के लिए आपके बिलासपुर में, एससी, एसटी, ओबीसी, और साथ ही साथ यहाँ पर पंद्रह गुना आप देखेंगे तो यहाँ पर नौ हज़ार सात सौ पैंतीस वैकेंसीज कंसिडर करेंगे, भाग देंगे तो छियालीस कैंडिडेट लगभग डाटा आ रहा है फिलहाल। अब अपन यूजी की बात कर लेते हैं, उसके बाद आएंगे आपकी भी आरआरबी पर, ठीक है। लगभग ओवरऑल इस अकॉर्डिंग कितने फॉर्म आ सकते हैं। यहाँ पर यूजी अंडर ग्रेजुएट ट्वेल्थ पास वाले कैंडिडेट की बात करें तो टोटल आवेदन आए हैं दो लाख पाँच हज़ार तीन सौ पैंसठ। इसमें कैटेगरी वाइज ये डाटा है, लेकिन यहाँ पर आपको बता दूं इसकी फॉर्म भरने की लास्ट डेट बढ़ाई गई थी तो सत्ताईस अक्टूबर की गई थी, जो अभी चल रही है। आज पच्चीस अक्टूबर है, सत्ताईस अक्टूबर है, तो इन्होंने जो रिप्लाई दिया है तेईस अक्टूबर के आधार पर दिया है। तो आपको पहले जो डेट थी ना वो बीस अक्टूबर थी, ठीक है, बीस से इन्होंने सत्ताईस किया, तो मैक्सिमम फॉर्म मैं मानता हूँ बीस अक्टूबर तक आ गए हैं। अब कुछ बच्चे कुछ फॉर्म रह गए हैं, हो सकता है आरआरबी वाइज एक दो तीन हज़ार फॉर्म्स आ जाए एक्स्ट्रा, बाकी मैक्सिमम यही डाटा आपका रहने वाला है। बिलासपुर का आप देखेंगे तो ट्वेल्थ वालों के लिए ये स्थिति है बिलासपुर में। टोटल आप देखेंगे आवेदन तो दो लाख पाँच हज़ार, पोस्ट कितनी है ट्वेल्थ वालों के लिए बिलासपुर में, कैटेगरी वाइज ये विवरण है, जिसमें एक सौ बावन टोटल वैकेंसीज है। इसमें भी पंद्रह गुना कैंडिडेट पास किए जाएंगे और फाइनल मेरिट सी टू के मार्क्स के बेस पर रहती है, तो पंद्रह गुना में दो हज़ार दो सौ अस्सी कैंडिडेट फिलहाल सी वन में पास होंगे। उस केस में आपका कम्पिटिशन रह जाएगा नब्बे कैंडिडेट का, जब इसका भाग देंगे ना आप दो हज़ार दो सौ अस्सी का नब्बे कैंडिडेट का। वैसे ओवरऑल देखें फाइनल मेरिट तक यदि सी टू वगैरह न माने तो तेरह सौ इक्यावन कैंडिडेट की डायरेक्ट यहाँ पर फाइट रहने वाली है एक पोस्ट पर बिलासपुर में ट्वेल्थ वालों के लिए बहुत हाई कंपटीशन। ये तो कुछ नहीं, आरपीएफ एसआई में आपने देखा था चार सौ बावन वैकेंसीज हैं। RTI Reply के अकॉर्डिंग पंद्रह लाख कैंडिडेट ने आवेदन किया है। उस केस में आपके एक पोस्ट पर कंपटीशन लगभग चौंतीस सौ कैंडिडेट का निकला था आरपीएफ एसआई में। अब आप कहेंगे बिलासपुर कैसा आरआरबी है, इसमें कितनी वैकेंसीज की रैंक थी। ओवरऑल वैकेंसीज जब आप ग्रेजुएट की देखेंगे तो वो आठ हज़ार एक सौ तेरह है। उनमें आप बिलासपुर की देखेंगे कहाँ पर स्थित है बिलासपुर, यहाँ पर वैकेंसीज के मामले में तो बिलासपुर आप देखेंगे तो छः सौ उनचास वैकेंसीज टॉप फोर में आ रहा है, यानी हाईएस्ट वैकेंसीज में है बिलासपुर एक तरीके से। मतलब यहाँ पर फॉर्म भी अच्छे खासे आए हैं जब वैकेंसीज हाईएस्ट होती है। पिछली बार कट ऑफ भी इसकी ज़्यादा नहीं थी तो कैंडिडेट ने यहाँ पर आवेदन किए, एक सेफ जोन में था बिलासपुर।
तो मैक्सिमम आवेदन एक तरीके से यहाँ पर इश्यू हुए हैं आपको। तो ये चीज़ कंसिडर करें तो लगता है कुछ ऐसी आरआरबी है, गुवाहाटी हो गया, यानी इससे कम यहाँ उन बाकी आरआरबी में कंपटीशन रहता है। मालदा, तिरुवनंतपुरम हो गया, जम्मू हो गया, इसके अतिरिक्त सिलीगुड़ी है। और ये ज़रूर कि इससे ज़्यादा आपको मुंबई में फॉर्म देखने को मिल जाए, कोलकाता में फॉर्म देखने को मिल जाए, लेकिन काफ़ी आरआरबी में बिलासपुर से कम ही फॉर्म रहेंगे और बिलासपुर के आसपास ही रहने वाला है। ये तो ग्रेजुएशन में स्थिति है। चलिए लगे हाथ यहाँ पर अंडर ग्रेजुएशन ट्वेल्थ पास वालों की भी देख ले बिलासपुर की, तो वो थोड़ा नीचे है, आठवें स्थान पर है बिलासपुर। यहाँ देखेंगे ये रहा आपका बिलासपुर, तो ये आठवें स्थान पर बिलासपुर है वैकेंसीज के मामले में अंडर ग्रेजुएट ट्वेल्थ वालों के लिए, यानी बीच में है। ऐसा नहीं कि सबसे कम वैकेंसीज है तो कैंडिडेट आवेदन नहीं किए, ये बीच में है तो कैंडिडेट ने यहाँ पर भी आवेदन किया है। बाकी सभी आप आरआरबी गोरखपुर वगैरह से देखेंगे तो बिलासपुर में आई थिंक आपको आवेदन ज़्यादा ही देखने को मिलेंगे। तो कहने का मतलब यहाँ से एक एवरेज का पता चलता है कि लगभग इसके आसपास बहुत से आरआरबी या इससे कम ही रहेंगे। जैसे इसमें कम कंपटीशन देखेंगे फाइनल का छः सौ पंचानवे है, तो आपको वेरिएशन कुछ ऐसे देखने को मिलेगा, यानी सबसे लोवेस्ट जिसमें कंपटीशन रहेगा वो लगभग 500 के आसपास रह सकता है, और हाईएस्ट यदि चला जाए तो उसमें आपके साढ़े सात सौ के आसपास, 800 के आसपास चला जाएगा। इस टाइप से वेरिएशन देखने को मिलेगा। तो फिलहाल इसको एवरेज मानिएगा। इस अकॉर्डिंग बात करें तो 35 से 40 लाख एनटीपीसी में आवेदन आ सकते हैं, क्योंकि जब आरपीएफ एसआई में 15 लाख कैंडिडेट ने आवेदन किया है तो यहाँ से भी आपको पता होगा पहले एएलपी में जो डाटा आया था लगभग 19 से 20 लाख कैंडिडेट का है, जिसमें केवल योग्यता आईटीआई बेस पर थी। यहाँ पर एक तरीके से ओपन है, मैक्सिमम कैंडिडेट आवेदन करेंगे ट्वेल्थ वाले में भी, ग्रेजुएट वाले में भी, तो ज़्यादा कैंडिडेट लगभग पैंतीस से पैंतीस लाख के आसपास डाटा देखने को मिल सकता है। बाकी आपने एस एस सी जी में अभी देखा है पचास लाख कैंडिडेट ने आवेदन कर दिया है दो हज़ार पच्चीस वाले में, तो यहाँ पर भी डाटा है वो उसके इर्द गिर्द जाने की संभावना है पैंतीस चालीस लाख के आसपास। बाकी आपका क्या मानना है वो आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे, और कौन सी आरआरबी से आपने अप्लाई किया है और कैसी तैयारी चल रही है, आप मॉक टेस्ट दे रहे हो टेस्ट बुक या अदर किसी भी प्लेटफॉर्म से कितना स्कोर हो रहा है वो बताने यदि नहीं दे रहे हो आज से स्टार्ट कर दो, कम से कम तीस से चालीस मॉक तो आपको देने ही होंगे। Test book pass pro join कर लो, टीडीजे के कूपन कोड से एक्स्ट्रा डिस्काउंट लेते हुए। मिलते हैं नए वीडियो में, धन्यवाद।